Welcome to my channel Ravi Physics Vidya, an offline coaching center Vidya Education at Surat for JEE, NEET and Foundation. Path for the best. तो प्रेजेंटली हम लोग इलेवेंथ physics series discuss करेंगे और इसमें मैंने एक फ्रिक्शनल फोर्स का एक टॉपिक डिस्कस कर रहा हूँ, double block friction problem, right. तो आप लोग बताओ मुझे कि Double block friction problem में एक्चुअली ये इस तरह के प्रॉब्लम्स को हम लोग कैसे डील करेंगे। जैसे आप रिकॉल कर रहे होगे आपका सिंगल, जैसे यहाँ पर मैं Double block friction problem बात कर रहा हूँ, इसके पहले मैं रिकॉल कर रहा हूँ, आप बताओ मुझे, आप सिंगल ब्लॉक प्रॉब्लम के जो क्वेश्चन है, सिंगल ब्लॉक प्रॉब्लम जो होता है उसमें हमने क्या कॉन्सेप्ट डिस्कस किया था, याद आ रहा है आप लोगों को? वो जो आपका राइज पीक एंड कांस्टेंट, कि आपको देखना होता है कि हमारा जो ब्लॉक है, हमारा जो क्वेश्चन है वो किस मोड में है, राइज में है या पीक में और मोड में, उसके हिसाब से फ्रिक्शनल फोर्स की वैल्यू जाती है। यहाँ पर Double block friction में अपन क्या ध्यान देना है, या तो दो केस बनता है कि दोनों ब्लॉक मूविंग टुगेदर होंगे या sliding on the each other होंगे, ठीक है। तो इनको एक्चुअली करते हम लोग क्या है कि एजम्पशन लेते हैं और उसके हिसाब से फिर हम एबीडी ड्रॉ करके फिर चेक करते हैं, कंफर्म होते हैं। अगर Double ब्लॉक हो जाता है, Double ब्लॉक अगर मूविंग टुगेदर होता है तो फिर तो आपका फ्रिक्शनल फोर्स जो दोनों के बीच का इंटरनल हो जाएगा और उसके बाद अपना प्रॉब्लम सॉल्विंग इजी हो जाएगा। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे प्रॉब्लम्स का ज़्यादा से ज़्यादा, राइट। तो देखते हैं कुछ जैसे प्रॉब्लम इसमें, जैसे ये आप देखो Double block problem, इसमें जैसे क्या दिया, find the acceleration of the two blocks, the system is initially at rest and the friction coefficients as shown in the figure. कितना है, ए का टेन के जी, बी का भी टेन के जी और ड्राइविंग फोर्स फिफ्टी न्यूटन है और म्यू जो दिया हुआ है आपका जीरो पॉइंट फाइव दिया हुआ है और नीचे वाला जो सरफेस दिया वो स्मूथ है, राइट। ये जो आपका सरफेस जो दिख रहा है वो स्मूथ है। तो अपन इसमें आ, मतलब ये क्या करता है कि वही मैंने बताया ना कि अभी या, या तो बोथ मूविंग टुगेदर होंगे या तो स्लाइडिंग ऑन ईच अदर होगा, ठीक है। तो पहले हम क्या करते हैं कि दोनों ब्लॉक का एबीडी ड्रॉ कर लेते हैं। तो देख लीजिए ए पर फिफ्टी लग रहा है ये और एफ लग रहा है, बी पर इधर एफ लग रहा है, न्यूटन थर्ड लॉ से, ठीक है ना। और एफ का जो मैक्सिमम वैल्यू होगा म्यू एस एन आएगा, तो एन कहाँ से मिलेगा, ए के वेट से मिलेगा। तो म्यू एस एन जो होगा, म्यू का, म्यू का वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव और ए का वेट हंड्रेड, तो ये फिफ्टी न्यूटन हो गया। तो हमारा ये जो फ्रिक्शनल फोर्स दिख रहा है एफ, वो लेस देन और इक्वल टू फिफ्टी न्यूटन होगा, या ये भी जो आप एफ दिख रहा है लेस देन और इक्वल टू फिफ्टी न्यूटन होगा। फिर अब हम अजम्पशंस लेते हैं मूविंग टुगेदर, ऐसा मान लेते हैं। तो जब हम दोनों को कंबाइंड, जब मूविंग टुगेदर मान लिए तो इसका मतलब कि ये जो फ्रिक्शनल फोर्स जो होगा एफ, वो इंटरनल फोर्स हो जाएगा। तो एक्सेलरेशन जो होगा वो ड्राइविंग फोर्स के चलते आएगा। तो ए is equal to क्या होगा आपका फिफ्टी अपॉन टेन प्लस टेन, तो it is two point five metre per second square. फिर हमें बी के लिए कंफर्म होना होगा कि ये जो बी है वो मूविंग टुगेदर में आएगा कि नहीं। तो ये जो आप देख रहे हो एफ, यही तो इसको एक्सेलरेट करा रहा है। तो हम एक्सेलरेशन के हिसाब से देखा जाए तो बी की बी पर जो फोर्स लगेगा वो नीडेड कितना होगा, 10 into 2.5, it is 25 newton and it is provided by this frictional force. And already we have, uh, seen that कि आपका ये फ्रिक्शनल फोर्स लेस देन 50 न्यूटन है, तो हमारा जो मैक्सिमम वैल्यू है फोर्स का कितना है, वो 50 न्यूटन है, ठीक है। ये जो है आपका 50 न्यूटन है और जो हमको नीड कितना है 25 का, तो इसका मतलब क्या है कि आपको ये दोनों ब्लॉक मूव टुगेदर कर जाएँगे, राइट। तो इसलिए एक्सेलरेशन ऑफ ए और एक्सेलरेशन ऑफ बी कितना होगा, 2.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, मतलब हमारा अजम्पशन क्या हो रहा है, कंफर्म हो रहा है, ठीक है ना। तो ऐसे और देखते हैं प्रॉब्लम, जैसे ये आपका दे रहा है कि find the acceleration of the two blocks, the system initially at rest and the friction coefficients are given, mu 0.5 है और उस पर 101 न्यूटन लगा रहा है। तो आप वो देख लो, आप इसमें जो एबीडी देख लीजिए, ए का जो, अ, वैल्यू होगा, अ, इसमें ये ए जो है, अ, उस पर, अ, 101 न्यूटन का फोर्स लग रहा है और नीचे ए का जो आपको लोअर में है उसमें आपको ये जो दिख रहा है आपको, अ, ये एफ लगेगा, ठीक है, और बी जो है आपको यहाँ पर ऊपर में एफ लगेगा। तो आप देखिए ए का देखिए तो इसमें ए में आपका 101 और ये एफ, ठीक है, और बी पर एफ लग रहा है और एफ का मैक्सिमम वैल्यू वही म्यू एस एन से आएगा, तो इट इज द 50 न्यूटन, ठीक है ना, ये 50 न्यूटन। और इसमें जो आपको अब देखना है कि अगर हम मूविंग टुगेदर मानते हैं, मान लीजिए, तो फिर हमारा एफ क्या होगा, एफ जो होगा ये, आ, वो तो इंटरनल हो जाएगा, तो ड्राइविंग फोर्स कितना 101 एंड टोटल मास कितना हुआ, दोनों को हमने ए और बी को सिस्टम मान लिया, तो ये 101 बाई 20, राइट, तो 5.05 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। फिर हम लोग चेक फॉर द बी करेंगे, ये बी का चेक करेंगे तो बी पर अगर काइनेमेटिक्स के हिसाब से देखें तो हमारा इसका मास 10 है और इसका एक्सेलरेशन 5.05, तो 50.5 हो गया, ठीक है ना। और अगर देखा जाए तो it is provided by the F, तो एफ का जो ये वैल्यू है हमारा मैक्सिमम वैल्यू 50 है, लेकिन अपन को कितना चाहिए, 50.5 चाहिए, तो इसका मतलब कि ये आपको नीडेड जो हो रहा है फुलफिल नहीं हो रहा है। इसका मतलब कि क्या होगा कि दोनों सेपरेटली एक्सेलरेट करेंगे, तो ये 101 और वो मैक्सिमम लग जाएगा 50, तो इसका एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा आपका 101 माइनस फिफ्टी बाई टेन, तो it is 5.1 metre पर सेकेंड स्क्वायर। और इस पर आपका मैक्सिमम वैल्यू अपर एज पर एफ फिफ्टी लग गया, वो एक्सेलरेट करे फिफ्टी बाई टेन, तो 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो ये अपना केस बन रहा है, अच्छा क्वेश्चन है इसमें, ठीक है ना। और ऐसे मतलब इसमें जितना आप प्रैक्टिस करोगे ना उतना ही आपको बढ़िया कॉन्सेप्ट बनेगा। जैसे ये आप इसमें देखिए क्या बोला, initially the system is at rest, ठीक है ना, and find out the minimum value of the F. ये जो आप देख रहे हैं minimum value of the F for the, for which sliding starts between the two blocks, right. तो और म्यू का वैल्यू कितना दिया, 0.5 दिया हुआ है ना।
तो इसका मतलब पहले हम लोग इसका एबिलिटी देख ले, इस पर कैपिटल एफ लग रहा है, ये आपको ये कैपिटल एफ, और इधर हमारा क्योंकि ज, मतलब एक तरह से लिमिटिंग का केस हो गया, मतलब आपको मिनिमम वैल्यू ऑफ एफ चाहिए कि यही पूछ रहा है ना कि मिनिमम वैल्यू, तो इसका मतलब कि वो लिमिटिंग इक्विलिब्रियम लिमिटिंग मोड में रहेगा। तो इसमें एफ का मैक्सिमम वैल्यू जो होगा वो ये अपर वाले टेन का वेट से आएगा नॉर्मल फोर्स, तो ten into zero, ten into ten hundred, और maximum value mu S N, तो पचास म्यू एस कितना दिया, म्यू कितना दिया, जीरो पॉइंट फाइव दिया हुआ, ठीक है ना। तो ये जा करके ये आपका zero point five into hundred तो फिफ्टी हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए एफ इज, एफ का वैल्यू कितना आ गया फिफ्टी, और यहाँ पर ये फिफ्टी और एफ, ठीक है ना। तो अगर इसका देखा जाए नीचे वाले जो है आपका, तो F minus fifty is equal to twenty A, और ऊपर वाले का देखा जाए तो फिफ्टी इज इक्वल टू मतलब ये टेन ए, तो ए का वैल्यू कितना हो गया five metre per second square. तो उस इक्वेशन में वैल्यू पुट कर देंगे तो आपका वैल्यू आ जाएगा हंड्रेड फिफ्टी न्यूटन। अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, मतलब एनालाइज करने लायक है। आप देखिए इसको प्रॉपरली ढंग से, है ना, तो आपको आइडिया होगा। उसके बाद ये और भी हम लोग क्वेश्चन देखना चाहेंगे, जैसे कि आप इसमें ये देखिए आपको एफ का वैल्यू कितना दिया है, सिक्सटी न्यूटन दिया हुआ है, और ये म्यू जीरो पॉइंट फाइव दिया हुआ है, और टेन के जी है और ट्वेंटी के जी है। और find the acceleration of the two blocks the system is initially are shown in the figure. तो बात वही है, इसमें मूविंग टुगेदर और या तो मूविंग सेपरेटली का कॉन्सेप्ट चल रहा है, तो आपको उसमें देख लेना होगा। अगर मूविंग टुगेदर मानते हो तो ये फ्रिक्शनल फोर्स बीच का जो होगा वो तो कुछ नहीं, वो नहीं लेंगे तो सिक्सटी बाई थर्टी हो जाएगा, तो two metre per second square. फिर चेक करेंगे आपका ट्वेंटी के जी पर actually frictional force right direction में लग रहा है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, वही तो इसको एक्सेलरेट करा रहा है। तो काइनेमेटिक्स के हिसाब से आपका फोर्टी नीडेड होना चाहिए, और मैक्सिमम वैल्यू जो आ रहा है आपको कितना, ये zero point five mu S N ना, तो म्यू एस जीरो पॉइंट फाइव हुआ और एन ऊपर वाले के वेट से आएगा तो टेन इंटू जी तो हंड्रेड फिफ्टी न्यूटन होगा। तो हमारा पास अवेलेबिलिटी कितना है पचास का, और हमें नीड कितना है फोर्टी का, तो इट इज मतलब मूविंग टुगेदर हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या था इसमें कि फाइंड द एक्सेलरेशन, तो answer two metre per second square होगा, ठीक है ना। और ये एक और क्वेश्चन दिया हुआ है, in the above example find the maximum A for which the two blocks will move together observing that the critical situation where the friction becomes limiting, ठीक है। क्या क्वेश्चन है कि in the above example find the maximum A for which the two blocks will move together, ठीक है, मैक्सिमम, क्योंकि अगर फिर एक क्रिटिकल पोजीशन आएगा कि वो स्लाइडिंग होने लगेगा, तो आ, मतलब इसमें हमारा ये एफ का उसमें तो फिफ्टी दिया हुआ था, लेकिन इसमें अब हमको तो वैल्यू फाइंड करना है, तो ये एफ हुआ उसके ऊपर, ठीक है ना। और ये जो एफ हुआ ये इधर एफ का मैक्सिमम वैल्यू फिफ्टी, और इस बार यहाँ पर एफ का मैक्सिमम वैल्यू फिफ्टी लगेगा ट्वेंटी पर, तो यहाँ से जो एक्सलेशन इसका F minus F minus F max, F minus F max is equal to ten है और यहाँ पर F max is equal to twenty है। तो आपको यहाँ पर एफ मैक्स का वैल्यू ट्वेंटी है और एफ मैक्स कितना दिया फिफ्टी, तो फिफ्टी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी ए। तो उसमें वैल्यू पुट कर देंगे, एफ मैक्स का वैल्यू फिफ्टी, ठीक है, और ये F max is equal to fifty और उसमें ये यहाँ F max is equal to fifty और यहाँ पर आपका F max is equal to twenty A, तो fifty is equal to twenty A, तो ए इज इक्वल टू कितना हो गया आपका टू बाई फाइव, तो इसका मतलब कि टू बाई फाइव हुआ, तो इसका जो होगा टू बाई फाइव, तो ये तो फोर हो रहा है ना, तो फोर और एफ मैक्स फिफ्टी। एक मिनट, एक बार थोड़ा सा दोबारा इसको रिकॉल करते हैं। ये इक्वेशन क्या बन रहा है, एफ माइनस ये वाला, ये वाला इक्वेशन बन रहा है F minus F max is equal to ten है, राइट। और यहाँ पर F max is equal to, F max is equal to, इसका मास कितना है ट्वेंटी है ना, तो ट्वेंटी इंटू ए, ठीक है, तो ये हो गया ट्वेंटी ए एफ मैक्स के बदले तो इधर आएगा तो F is equal to thirty A, ठीक है, और ए का वैल्यू यहाँ से मैंने निकाला था F max is equal to माने fifty is equal to twenty A, तो A is equal to five by two, तो थर्टी ए, तो ए फाइव बाई टू, तो पंद्रह, टू से कटेगा तो सेवेंटी फाइव, ठीक है। एक बार इसको आप न्यूमेरिकली कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है, आंसर ठीक है, F is equal to seventy five, right. मतलब ये ध्यान देना है एफ मैक्सिमम का वैल्यू यहाँ पर पचास है, तो ए का वैल्यू कितना हो जाएगा five by two, okay right, ठीक है।